दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके मोबाइल में कायमरा ओपन नहीं हो रहा है तो कैसे आप इस प्रोवलम को सही कर सकते हो तो जैसा कि आप देख सकते हो जैसे ही मैं अपने फोन में कायमरा आप ओपन कर रहा हूँ तो यहां पर यह open नहीं हो रहा है बार-बार cut हो रहा है या फिर हो सकता है कि आपके mobile में camera open करते समय ऐसा error आ जाता होगा camera error can't connect to camera या फिर हो सकता है ऐसा error आता होगा या फिर ऐसा तो खुल मिलाकर अगर आपके mobile में camera open नहीं हो रहा है camera open करते समय कोई भी error आ रहा है तो आप इस problem को कैसे ठीक करोगे जिससे camera open हो जाए यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए फिर वीडियो को start करते हैं गर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को like जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आप चैनल को subscribe करिएगा चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो guys इस problem को सही करने के लिए सबसे फिले आपको अपने phone में sitting app को open करना पड़ेगा तो ये है मेरे phone में sitting app और मैं इसको open कर लेता हूँ तो आप sitting app को ढूनेंगे दिन आप इसको open करेंगे चलिए मैं open करता हूँ तो sitting को open करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आपको थोड़ा नीची आना है और जैसे आप नीची आते हो तो यहाँ पे आपको एक option मिलेगा manage apps का तो यह है manage apps का option तो आप ढून लेंगे open नीचे कहीं ना कहीं पर यह manage apps का option मिल जाएगा तो आप इसपर touch कर देना या फिर सिर्फ apps लिखा होगा सभी के phone में sitting अलग-अलग होती हैं तो आप ढून लेंगे अगर आपको यहाँ पे manage apps ना मिलें टूच करने के बाद यहाँ पर आपके phone में जिसने विखापर होंगे सभी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर ढून लेना कारी invent कहां पर है तो मेरे में यहाँ पर ही एप gonnaそれは तो अब पर में इसके टचकर देता हूं तो अभी storage वाले option पे touch कर दे रहा तो मैं click कर देता हूँ तो जैसे आप storage पे click करते हो तो यहाँ पे आपको एक option देखने को मिलेगा नीचे clear data का या फिर हो सकता यह option यहाँ पे लिखाओगा clear data तो आप देख लेना यहाँ पे मिल जाएगा तो आप touch कर देना मैं clear all data पे click करा उसके बार में आपको नीचे okay पे touch कर देना है बस आपको इसका data clear करना है आपको simple back चलियाना है इसी के साथ साथ आपको छोटी सी sitting और कर लेना है आपको नीचे आना है यहाँ पे आपको एक option लेगा i permissions का आप इस पर touch कर देना और यहाँ पे देख लेना camera और microphone story location अगर यह option बंद है तो चालू कर देना अगर चालू है ठीक है आपके में चालू ही होगा ठीक है तो आप चेक कर लेना बस और फिर आप नीचे आना यहाँ पे आपको एक option मिलेगा नीचे clear default आप इस पर टच कर देना बस आपको इतनी sitting करना है आपको simple यहाँ से back चले आना है आप camera app जैसे ही आप open करेंगे camera ओपन हो जाएगा कोई भी error नहीं आएगा camera की जो problem थी वो 100% solve हो जाएगी चले मैं आपको check कराता हूँ तो अब मैं camera app को open करता हूँ जैसे हमने camera app को open करा यहाँ पे आप से permissions बोलेगा यहाँ पे आप allow कर देना यह है allow अभी आप allow पे टच करेंगे तो जैसे आप टच करते हो और camera app open हो जाएगा यहाँ पे आप just नी जैसे हमने sitting को सही किया हमारे phone में camera open हो रहा है चलिए मैं आपको एक बार फिसे से कराता हूँ मैं camera पे क्लिक करा तो यहाँ पी यह camera open हो चुका है ओके तो यह रहा camera जो चालू हो चुका है तो इस बगास से अगर आपके mobile में camera open नहीं हो रहा है कोई भी error आ रहा है open करते समय तो आप इस problem को solve कर सकते हो इसली तो चलिए आज के इस video को यहीं पेंड करते हैं और मैं आपसे भी लूगा ऐसी ही नई exciting useful videos के साथ अब तक लिए जाए हिन